हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पे जिसका नाम है magnet brains hindi, जहां पर आपको मिलती है क्वालिटी कंटेंट एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब ये कि यहां पर आपको कोई पैकेज नहीं खरीदना है, कोई कूपन नहीं खरीदना है और ना ही किसी प्रकार की फी पे करनी है। हमारा सिर्फ एक ही उद्देश्य है, शिक्षित भारत विकसित भारत। स्टूडेंट्स, हम लोग बात कर रहे हैं कक्षा दसवीं के जीव विज्ञान की, जिसमें आज हम ये देखने वाले हैं कि भैया ये जो ग्लूकोज हमने बनाए थे पोषण के समय पर, पाचन के समय पर, इसका जब केमिकल रिएक्शन होती है, रासायनिक अभिक्रिया होती है, तो किस प्रकार से श्वसन जब होता है तो किस प्रकार से ऊर्जा जो है वो बाहर आती है। बात समझ में आ रही है? तो आज की जो क्लास है वो छोटी है पर बड़ी ही मजेदार है, बड़ी ही शानदार है और बड़ी ही इंपॉर्टेंट है। बड़े ध्यान से आज की जो क्लास है इसको सुनिएगा, इसके अंदर की जो कहानी है उसको समझिएगा और आपका जो भी डाउट होगा आप उसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बात समझ में आ रही है? तो पहले ये देख लेते हैं कि जो हमारी कहानी है, ये जो हमारा अध्याय चल रहा है जैव प्रक्रम Biology का, जीव विज्ञान का जो पहला अध्याय है विज्ञान के अंतर्गत आने वाले एक महत्वपूर्ण विषय में, राइट, इसकी जो कहानी है ये कहां तक पहुंची हुई है। तो भैया इसकी कहानी में हमने ये देखा था, क्या देखा था अच्छे से देख लेते हैं, ध्यान से देखिएगा। तो इस कहानी में हमने ये देखा था कि कुछ एक चीजें हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जहां पर आप लोगों का रिस्पॉन्स भी बहुत अच्छा आया है, आप लोगों ने बढ़िया बढ़िया से डाउट्स भी पूछे हो। मैं तो चाहता हूं कि भैया और आप जो है डीप में एक एक टॉपिक पूछें, कहीं परीक्षाओं को लेकर आपकी जो तैयारी है उसमें कोई भी प्रकार की हम कमी नहीं रहने देंगे। बात समझ में आ रही है? चलिए, तो क्या-क्या देख लिया था और आज की जो क्लास है उसमें हम क्या देखने वाले हैं, थोड़ा सा सस्पेंस है, बने रहिए magnet brains hindi के साथ में, मजा आने वाला है। सबसे पहले तो हमने ये जाना था कि जो हमारा ये चैप्टर है जैव प्रक्रम, इसका मतलब क्या होता है, कौन सी कौन सी ऐसी प्रक्रियाएं होती हैं जो हमेशा स्वतः ही हमारे शरीर के अंदर चल रही होती हैं। क्योंकि आपको पता होगा कि जो हमारा शरीर है भाई वो भी एक प्रकार की मशीन है जिसके अंदर बहुत सारी चीजें एक साथ चल रही हैं। आपने खाना खाया तो भोजन का पच रहा है, भोजन से जो है उसका पाचन हो रहा है, पोषण के बाद पाचन होने से जो ऊर्जा निकल रही है, राइट, वो रक्त के माध्यम से पूरे शरीर में क्या हो रही है, विस्तृत हो रही है, जिससे आपके शरीर की हर एक जो कोशिकाएं हैं, उत्तक है, तंत्र है, अंग तंत्र है और उत्तक तंत्र वाली जो चीजें हैं वो सुचारू रूप से काम कर रही हैं। कुछ इसी तरीके से हमारा दिल धड़क रहा है, दिमाग चल रहा है, फेफड़े अपना काम कर रहे हैं, किडनी जो है वो यूरिया और यूरिन को बाहर निकाल रही है। ऐसी कई सारी चीजें हमेशा हमारे दिमाग में चल रही होती हैं और उसी को अपन कहते हैं जैव प्रक्रम। बात समझ में आ गई? मस्त वाली ये कहानी है, बड़े ध्यान से सुनिएगा। तो हमने ये देखा था कि भैया जैव प्रक्रम बायोलॉजिकल या बायो प्रोसेसेस क्या होती है। साथ में हमने ये जाना था कि जो पोषण होते हैं, पोषक होते हैं, वो कितने प्रकार के होते हैं, समपोषी होते हैं, विषमपोषी होते हैं। इसके बारे में भी अपन लोगों ने डिटेल में बात की थी, किसी टॉपिक को अपन ने बीच में नहीं छोड़ा था। साथ में हम कुछ बतिया रहे थे किसके बारे में भैया, पादपों में यानी कि पेड़ पौधों में किस प्रकार से पोषण होता है, कैसे जो है सूरज की रोशनी आती है किसके पास में, पत्तियों के पास में, फिर उसके जो रंध्र हैं वो खुल जाते हैं, कैसे जो है जाइलम जमीन के अंदर से जड़ों के माध्यम से जल और आपके जो खनिज होते हैं, लवण होते हैं, उसको खींच कर लेकर आता है पत्तियों के पास। कैसे कार्बन डाइऑक्साइड और जल की अभिक्रिया होती है प्रकाश की उपस्थिति में और क्लोरोफिल उसकी सहायता करता है और किस प्रकार से जो पौधे होते हैं वो अपना पोषण बनाते हैं। बात समझ में आ रही है? चलिए, और हमने ये देखा था कि मनुष्य में जो है वो पोषण क्यों होता है और कैसे होता है। बात समझ में आ रही है? साथ में हमने ये भी जाना था कि भैया ये जो पोषण होता है इसके बाद जो ऊर्जा हमें मिलती है उसका क्या, कैसे वो ऊर्जा हमें मिलती है। तो आज की जो क्लास है उसमें हम केमिकल रिएक्शन की हेल्प से हम ये जानेंगे कि एक टॉपिक में हम इस चीज को कवर करेंगे कि हमने जो भोजन खाया था, हमने जो पोषण लिया था, उससे हमें कार्बोहाइड्रेट मिला था, प्रोटीन मिला था, वसा मिली थी और हमें मिले थे बहुत सारे क्या पोषक तत्व मिले थे, विटामिन मिला था। इन सब का जो है ऊर्जा में रूपांतरण किस प्रकार से होता है यह आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं। बात समझ में आ रही है? इसकी जो पहले वाली क्लास थी जो कि अभी तक शायद आप लोगों के पास पहुंच गई होगी, राइट, उसमें हमने ये देखा था कि भैया ये जो श्वसन होता है जिसको अपन रेस्पिरेशन भी कहते हैं, राइट, ये कितने प्रकार का होता है। तो भैया एक तो होता है आपका एरोबिक, मतलब कि वायवी क्या होता है तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, और किधर होता है तो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। और ये माइटोकॉन्ड्रिया क्या है तो इसको अपन power house of the cell भी कहते हैं। बात समझ में आ रही है? और हमने ये देखा था अवायवी यानी कि एनारोबिक, राइट, ये कहां होता है तो वायु की अनुपस्थिति में होता है, किधर पे, कोशिका द्रव्य में। तो ये सारी चीजों को अपन लोगों ने देख लिया था बढ़िया तरीके से पिछली वाली कक्षा में, और ये सारे जो टॉपिक्स हैं इसको भी हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। अब आज की जो क्लास है, अब आज की जो क्लास है उसमें हम ये देखेंगे कि जो ग्लूकोज बनाया था अपन ने, ग्लूकोज क्या है तो भैया ग्लूकोज है ईंधन। ग्लूकोज क्या है बाबूजी तो ये है आपका ईंधन। क्या है ग्लूकोज तो ये जो है ये है आपका ईंधन। बात समझ में आ रही है? जैसे क्या होते हैं आपके वाहन होते हैं, वाहन के अंदर क्या होता है आपको पेट्रोल डालना पड़ता है, एलपीजी डालनी पड़ती है, सीएनजी, एलपीजी नहीं डलती, सीएनजी डालनी पड़ती है, एलपीजी लीगल नहीं है, बात समझ में आ रही है, सीएनजी डालनी पड़ती है, डीजल डालना पड़ता है, केरोसिन डालना पड़ता है। तो इस तरीके से जैसे वाहनों के लिए ईंधन होता है, जैसे वाहनों के लिए ईंधन होता है वैसे ही जीवित प्राणियों के लिए, पौधों के लिए नहीं, प्राणियों के लिए जो है जो ग्लूकोज होता है वो क्या होता है भैया, ईंधन होता है। और जब इस ईंधन को अपन जलाते हैं तो जलाने के लिए क्या चाहिए अपने को, ऑक्सीजन चाहिए। तो जब इस ईंधन को अपन जलाते हैं ऑक्सीजन की उपस्थिति में या अनुपस्थिति में तो क्या होता है उसी को अपन आज पढ़ने वाले हैं। तो याद रहे प्राणियों में जो ईंधन होता है वो क्या है आपका, ग्लूकोज है। मतलब ये कि हमें जितने भी शारीरिक काम करने हैं, जो भी अपने को शारीरिक कार्य कर रहे हैं, उन सब के लिए सबसे जरूरी जो चीज है स्टूडेंट्स वो आपकी क्या है भैया, ग्लूकोज है। और ग्लूकोज का सूत्र क्या होता है तो बड़ी ही सिंपल सी एक कहानी है जो मुझे आप लोगों को सुनानी है। बात समझ में आ रही है? तो ग्लूकोज जो होता है, राइट, इसका सूत्र क्या होता है? तो ये एक प्रकार का क्या है, जैव अणु है। ग्लूकोज क्या है बाबूजी? तो ये एक प्रकार का बेटा जैव अणु है। देखो अणु तो है, अणु तो है क्योंकि इसका जो सूत्र है वो क्या होता है भैया, इसका सूत्र होता है C six H twelve O six. ये अपना होता है ग्लूकोज। बात समझ में आ रही है? शर्करा नहीं होती है। शर्करा क्या होती है, शुगर क्या होती है, C twelve S twenty two O eleven होती है। ग्लूकोज क्या होता है, C six H twelve O six. बात समझ में आ रही है? चलिए, तो ये क्या है, तो ये एक प्रकार का जैव अणु है। मतलब सिंपल सी कहानी है कि देखो एक अणु आपको दिख रहा होगा जो कि कार्बन से मिलकर बना है, हाइड्रोजन से मिलकर बना है, ऑक्सीजन से मिलकर बना है। सिंपल सी कहानी। तो एक अणु जो यहां पर दिख रहा है, राइट, यही हमारा ईंधन है। यही क्या है, तो भैया यही जो है हमारा ईंधन है। मतलब यदि हमारे शरीर के अंदर ग्लूकोज खत्म, बात समझ में आ रही है, तो कभी जो है रेस्पिरेशन यानी कि श्वसन हो ही नहीं पाएगा और उससे हमें ऊर्जा नहीं मिल पाएगी। और जब ऊर्जा नहीं मिलेगी तो दौड़ोगे कैसे, खाओगे कैसे, चलोगे कैसे, सोओगे कैसे, नहाओगे कैसे? बात समझ में आ रही है? सिंपल सी ये कहानी है। पढ़ोगे कैसे, दिमाग कैसे लगाओगे और होमवर्क कैसे करोगे। क्लियर हुई कहानी? ठीक है। तो जो ग्लूकोज है, जो ग्लूकोज है वो हमारे लिए किसका काम करता है भैया? ईंधन का काम करता है। आपने देखा होगा कुछ लोग बीमार हो जाते हैं, भयंकर सारा बीमार हो जाते हैं। बात समझ में आ रही है? इतने बीमार हो जाते हैं कि नेचुरल तरीके से यानी कि प्राकृतिक तरीके से दाल चावल रोटी सब्जी को पचा ही नहीं पाते जैसे आप और हम पचा लेते हैं। तो जब लोग बहुत बीमार हो जाते हैं, उनमें बहुत कमजोरी आ जाती है, तो उनको फिर भोजन नहीं देते। क्यों नहीं देते? क्योंकि पेट में उतना दम ही नहीं होता कि वो भोजन को पचा सके। तो फिर क्या करते हैं, सीधे बॉटल लगाते हैं। फिर आप क्या कहते हो, ग्लूकोज की बॉटल लगी है। बात समझ में? तो ऐसा है हमारे शरीर के लिए जो ईंधन है वो क्या है, आपका ग्लूकोज है। अब ये जो ग्लूकोज होता है इसको आप जलाना चाहते हो, यानी कि आप यदि इसको एक ईंधन के जैसा उपयोग करना चाहते हो तो आपको किसकी जरूरत है बाबूजी? आपको ऑक्सीजन की जरूरत है। ग्लूकोज को आप यदि एक ईंधन के रूप में उपयोग करना चाहते हैं तो आपको किसकी जरूरत है? ऑक्सीजन की जरूरत है। और वो ऑक्सीजन अपने को कहां से मिलती है? वातावरण से। कौन खींचता है उस ऑक्सीजन को भैया? वो हमारे नाक से होते हुए फेफड़े के अंदर घुस जाती है। बात समझ में आ रही है? तो हमें चाहिए होती है ग्लूकोज के किसके लिए अभिक्रिया करने के लिए और <clears throat> ऊर्जा बनाने के लिए किसकी जरूरत होती है? तो हमें जरूरत होती है ऑक्सीजन की। हमें किसकी जरूरत होती है? ऑक्सीजन की। तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में यदि होगा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, माइटोकॉन्ड्रिया गलत लिखा है, कोई बात नहीं, माइटो यहां पर आएगा, क्या आएगा? तो भैया यहां आएगा आपका माइटो, तो यहां पर कौन सी चीज आएगी? तो भैया यहां पर आपका आएगा mitochondria, power house of the cell. बात समझ में आ गई? अब देखो, तो ग्लूकोज अपने शरीर में ईंधन का काम करता है और किसी भी ईंधन को जलने के लिए किस चीज की जरूरत होती है, तो वो होती है ऑक्सीजन की, और वो ऑक्सीजन अपने को मिलती है कहां से? वायु से। बात समझ में आ रही है? वायु में से जब अपन ना ऐसे सांस लेते हैं ना, तो फेफड़ा जो है अपना नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और आर्गन नामक जो तीन मुख्य अवयव होते हैं किसके? वायु के, उसको अब्जॉर्ब कर लेता है, उसको खींच लेता है। बात समझ में आ रही है? पर फेफड़े जो होते हैं उसमें से ऑक्सीजन निकालते हैं और किसको भेज देते हैं? ब्लड को, और वहां पर बनता है ऑक्सी हीमोग्लोबिन। उसके बाद की जो कहानी है वहां पर अभी अपन नहीं जाएंगे। आप बस ये समझ लो कि ग्लूकोज यदि पाचन तंत्र द्वारा बनाया गया है, पाचन तंत्र द्वारा भोजन का पाचन करने के बाद यदि ग्लूकोज बनाया गया है तो उसको जलाने के लिए अपने को चाहिए क्या? ऑक्सीजन। और ऑक्सीजन अपने को कहां पर मिलती है? ऑक्सीजन अपने को मिलती है ब्रीदिंग से, यानी कि सांस लेने से। अब ऑक्सीजन आपके पास है, अब ग्लूकोज के साथ वो करेगी अभिक्रिया और अब होगी आपकी क्या? ऊर्जा बाहर निकलेगी। बात समझ में आ गई? तो ध्यान से देखिएगा, सिंपल सी ये कहानी है, मस्त ये कहानी है। ग्लूकोज जब ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करती है तो निकलती है ऊर्जा, और उसी ऊर्जा से अपनी जो गड्डी है, अपना जो जीवन है वो आगे चलता है। सांसें चलती हैं, दिल धड़कता है, दिमाग चलता है, किडनी अपना काम करती है, फेफड़े अपना काम करते रहते हैं, और आपकी जो लीवर, जिगर, सारी चीजें हैं वो अपना काम करती हैं। बात समझ में आ रही है? तो इसी कहानी को अपन आज समझेंगे कि कैसे जो ग्लूकोज है वो ऑक्सीजन के साथ मिलती है और उसके बाद कौन सा कौन सा खेल होता है। क्लियर है कहानी? सिंपल है कहानी, मस्त है कहानी। देखो अब ये कैसे होता है उसको अपन समझने की थोड़ी सी कोशिश करते हैं। देखो इस तरीके से, ध्यान से देखिएगा कहानी क्या है, बड़े ध्यान से देखिएगा। हर प्रकार का हमने यहां पर क्या कर दिया है, जो आपका श्वसन है, रेस्पिरेशन है, उसको अपन ने कर दिया है। क्योंकि अभी मैंने आपको बताया था कि जो श्वसन है, रेस्पिरेशन है, वो दो प्रकार का होता है भैया, वायवीय यानी कि वायु की उपस्थिति में, ऑक्सीजन की उपस्थिति में, और अवायवीय यानी कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में। बात समझ में आ रही है? तो अपन दोनों को देख लेते हैं कैसे होगा, ध्यान से देखो। तीन अलग-अलग प्रकार की यहां पर क्या दी गई हैं, अभिक्रियाएं दी गई हैं। कैसे दी गई हैं देखो, क्या आपको ग्लूकोज दिख रहा है, क्या लिखा है? तो भैया लिखा है छह कार्बन वाला अणु। क्या लिखा है? तो बाबूजी यहां पर लिखा हुआ है आपका छह कार्बन वाला अणु, मतलब कि ये लोग बात कर रहे हैं C six H twelve O six की, और यही आपका क्या है, ग्लूकोज है। और ये जो अभिक्रिया है ये कहां चल रही है, कोशिका के अंदर। जब इसका क्या होता है, कोशिका द्रव में ग्लूकोज जो है उसका सबसे पहले क्या होता है, पाइरुवेट यानी कि तीन वायु के अणु में परिवर्तन हो जाता है, राइट। और क्या बाहर निकलती है, ऊर्जा बाहर निकलती है। इसके बाद ये अभिक्रिया वहां होती है। तो ये अभिक्रिया जब कैसी कैसी हो सकती है, ध्यान से देखो, मस्त वाली कहानी है, देखो मस्त वाली कहानी है, ध्यान से देखो। तो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में हो सकती है, ऑक्सीजन के अभाव में हो सकती है और ऑक्सीजन की उपस्थिति में हो सकती है। तो कंफ्यूज नहीं होना है। अब तीन प्रकार की यहां पर अभिक्रियाएं दी हुई हैं, उसको अपन समझने की कोशिश करने वाले हैं। बड़ा ही आसान है, मजा ही आ जाएगा, धमाका ही हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? देखो कैसे। अब जो है यीस्ट को जानते हो आप, खमीर यीस्ट जानते हो ना, ढोकला इडली खाते हो नहीं खाते हो? तो भैया ढोकला इडली जो है वो किसके कारण होता है? एक प्रकार के मृतजीवी, यानी कि आपके मृतजीवियों को खाने वाले जो मृतजीवी होते हैं, बात समझ में आ रही है, राइट, यीस्ट के कारण होता है। तो यीस्ट में क्या होता है, बड़े ध्यान से सुनिएगा। यीस्ट में ये जो पाइरुवेट है आपका ग्लूकोज से जो बना हुआ है, इसका ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में क्या होता है, श्वसन होता है, रेस्पिरेशन होता है। उससे क्या होता है, इससे बनता है अपना इथेनॉल और बनती है कार्बन डाइऑक्साइड, और साथ में क्या निकलती है, तो भैया ऊर्जा निकलती है। और साथ में क्या निकलती है, ऊर्जा निकलती है। अब देखो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में हुआ है ना, तो इसको अपन क्या बोलते हैं, किण्वन बोलते हैं, यानी कि फर्मेंटेशन बोलते हैं। किण्वन और फर्मेंटेशन वही चीज है जिसके कारण शराब का निर्माण होता है, भले ही वो सेब से बनी है या फिर अंगूर से बनी है, बात समझ में आ रही है, या फिर मान लो महुए से बनी है। क्लियर है कहानी, सिंपल है कहानी, मस्त है कहानी। देखो तो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में क्या हुआ, यीस्ट के अंदर जो अभिक्रिया हुई उसमें अपने को मिला इथेनॉल। और ये क्या इथेनॉल है भैया, जिसको अपन ने पढ़ा था कार्बन, और उसके महत्वपूर्ण यौगिक में अपन ने देखा था कि जो इथेनॉल होता है वो होता है C two H five O H, और ये क्या है, तो ये है एक प्रकार का अल्कोहल। बात समझ में आई? तो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में क्या हुआ, इथेनॉल बना, साथ में कौन रिलीज हुई, साथ में कौन मुक्त हुई, तो भैया कार्बन डाइऑक्साइड। बात समझ में आ गई। बढ़ते हैं आगे। अब देखो हमारी पेशी में भी यदि कोशिका में, पेशी कोशिका में ऑक्सीजन के अभाव में यदि क्या होता है आपका रेस्पिरेशन होता है, यानी कि श्वसन होता है, तो क्या होता है, बात समझ में आ रही है? तो क्या होता है, बड़े ध्यान से सुनिएगा, हमें मिलता है लैक्टिक अम्ल। बिल्कुल सही सुना आपने, हमें मिलता है लैक्टिक अम्ल और मिलती है ऊर्जा। और ये जो लैक्टिक अम्ल अपने को मिलता है ये वही वाला है जो दूध को दही बनाता है, लैक्टोबैसिलस नामक बैक्टीरिया के कारण। बात समझ में आ रही है? देखो तो अब देखो तो अपने को कौन सी चीज मिलेगी, लैक्टिक अम्ल मिलेगा। यदि ये कहां होता है, हमारी पेशी कोशिकाओं में होता है, तो हमको क्या मिलेगा, लैक्टिक अम्ल। तो ऊपर वाली जो दोनों अभिक्रियाएं थी वो ऑक्सीजन के अभाव में थी। अब हम उस अभिक्रिया को देखते हैं जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है। कितने, तो भैया ये होती है हमारे कोशिका के पावर हाउस, यानी कि ऊर्जा के स्रोत, यानी कि हमारा फेवरेट जो है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर।
और जब ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होती है तो भैया रिलीज होती है CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड, साथ में अपने को मिलता है H2O और बहुत सारी निकलती है ऊर्जा, बहुत सारी क्या निकलती है ऊर्जा। और ये वही ऊर्जा है जिसके कारण मैं अभी आपको पढ़ा पा रहा हूं, आप अभी समझ में आने के बाद मुंडी हिला पा रहे हो, और हम जिंदगी के सारे जो काम है वो उसी ऊर्जा से करते हैं जो इस अभिक्रिया के माध्यम से होती है। क्यों ना इसका अपन रासायनिक समीकरण लिख लें, मजा ही आ जाएगा, बात समझ में आ रही है। तो चलो आगे बढ़ते हैं। तो ग्लूकोज से पाइरुवेट बना, इससे जो है तीन प्रकार की अभिक्रियाएं हो सकती हैं, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति वाली और ऑक्सीजन की उपस्थिति वाली। अब ध्यान से देखो, <clears throat> मस्त वाली बात देखो, यहां तो कार्बन डाइऑक्साइड नहीं निकल रही है, पर इधर पे कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है और जल निकल रहा है। अब ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ना, ये हमारे लिए कैसी होती है, हानिकारक होती है। जल तो फिर हम उपयोग कर लेंगे अपने शरीर में, तो इस कार्बन डाइऑक्साइड को भी हमारे शरीर से क्या करना है, बाहर का रास्ता दिखाना है। इसका मतलब ये कि हम ऑक्सीजन लेते हैं, हम वायु में से ऑक्सीजन लेते हैं, बात समझ में आ रही है, उसको ब्लड में मिलाते हैं और जो कार्बन डाइऑक्साइड बनती है श्वसन के दौरान उसको अपन भेज देते हैं बाहर। तो आप सीधे सीधे ये समझिए, ऑक्सीजन आई, रासायनिक अभिक्रिया हुई, किधर, इधर, बात समझ में आ रही है, रासायनिक अभिक्रियाएं हुई जिसको अपने पिछली क्लास में पढ़ा था, और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर चले गई। बात समझ में आ रही है, क्लियर है ये कहानी। बढ़ते हैं केमिकल रिएक्शंस की तरफ और देखते हैं कुछ धमाकेदार, ठीक है। चलो अब यहां जाओ, अब देखो <clears throat> यहीं पे आओ, पहले उधर पे भी लेकर चलूंगा। अब ये जो ऊर्जा निकली है ना बाबूजी यहां पर, बात समझ में, अब देखो ये भयंकर ऊर्जा निकलती है, एक मोल में लगभग 2800 किलो जूल ऊर्जा निकलती है। जब एक मोल ग्लूकोज जलता है, ध्यान से देखिएगा, मस्त वाली ये कहानी है। इस अभिक्रिया को अपन कुछ इस तरीके से दर्शाते हैं कि जब C six, C six और यहां पर आपका H twelve और O six जब क्या सिक्स ओ टू के साथ मिलता है, तब जाकर सिक्स सी ओ टू और सिक्स एच टू ओ बैलेंस्ड है कि नहीं वो देख लेते हैं अपन। छह कार्बन, छह कार्बन, भैया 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 बारह हाइड्रोजन, बारह हाइड्रोजन और बारह हाइड्रोजन ऑक्सीजन यहां पर और छह यहां पर, बिल्कुल बैलेंस्ड अभिक्रिया बनी हुई है। बात समझ में आ रही? तो बड़े ध्यान से देखिएगा, ग्लूकोज जब किसकी उपस्थिति में जलता है, मैं क्या कह रहा हूं, ऑक्सीकरण हो रहा है, दहन हो रहा है, जब ग्लूकोज ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है, वही ऑक्सीजन जो अपन ने खींच ली थी कहां से? वायुमंडल से। बात समझ में आ रही है? और फेफड़े की हेल्प से वो ऑक्सीजन किससे मिलती है? आपकी ग्लूकोज से। क्लियर है कहानी? ठीक है, तो <clears throat> ध्यान से देखिएगा, ग्लूकोज जब इस ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है तब जाकर निर्माण होता है किसका? कार्बन डाइऑक्साइड का, और किसका? H2O यानी कि जल का। कार्बन डाइऑक्साइड को तो अपन बाहर भेज देते हैं श्वसन के माध्यम से, और साथ में मिलती है अपने को ऊर्जा, और साथ में अपने को मिलती है ऊर्जा जो कि लगभग होती है 2800 किलो जूल प्रति मोल। बात समझ में आ रही है? मतलब आप यदि इसका एक मोल जलाते हो, आप यदि ग्लूकोज का एक मोल जलाते हो तो इतनी सारी ऊर्जा निकलती है। अब ये इतनी ऊर्जा है कि अपने अंदर आग लग जाएगी। कुछ समझ में आया? क्योंकि भैया आपका जो ग्लूकोज है वो एक प्रकार का ईंधन है, कुछ वैसे ही जैसे आपका पेट्रोल होता है, जैसे आपका केरोसिन होता है, जैसे आपकी मोमबत्ती होती है, जैसे आपकी खाना बनाने वाली गैस होती है। बात समझ में आ रही है? तो ग्लूकोज जो है वो एक ईंधन है, ऑक्सीजन से उसने अभिक्रिया की, क्या मिला? कार्बन डाइऑक्साइड मिला, और क्या मिला भैया? जल मिला, और साथ में बहुत सारी ऊर्जा निकली। अब यदि इतनी ऊर्जा हर समय पर निकलती रहेगी प्रति मोल ग्लूकोज के जलने पर, बात समझ में आ रही है, तो अपने शरीर के अंदर तो आग लग जाएगी। इसीलिए क्या होता है कि ये ऊर्जा जो है वो एक जैव अणु के रूप में स्टोर हो जाती है। अब आप बोलोगे सर अब सर ऊपर से जा रहा है सर, बात समझ में आई, कुछ भी ऊपर से नहीं जाने दिया जाएगा, बड़े ध्यान से सुनिएगा। यदि ये अभिक्रिया होगी तो इतनी सारी ऊर्जा निकलेगी कि अपने लिए दिक्कत हो जाएगी अपन, बात समझ में आई। तो इतनी ऊर्जा की जरूरत हमें हमेशा नहीं चाहिए होती। तो क्या होता है, हमारे अंदर एक जैव अणु होता है जिसके रूप में, बात समझ में आ रही है, ऊष्मा के रूप में नहीं निकलती। आप क्या सोचते हो कि ऊर्जा निकल रही है तो या तो प्रकाश के रूप में निकलेगी या तो जो है ऊष्मा के रूप में निकलेगी, ये वाली कहानी नहीं है बच्चों। बात समझ में आई? ये जो ऊर्जा निकलती है ये एक जैव अणु के रूप में, ये एक जैव अणु के रूप में हमारे शरीर में क्या हो जाती है, स्टोर हो जाती है। उसी को अपन कहते हैं एटीपी। ये जो ऊर्जा निकलती है ये एक जैव अणु के रूप में हमारे शरीर के अंदर क्या हो जाती है, स्टोर हो जाती है। उसको अपन क्या बोलते हैं, एटीपी। और जब अपने को ऊर्जा की जरूरत होती है तो उस एटीपी से अपन जितनी ऊर्जा चाहिए वो मांग लेते हैं। कैसे मांग लेते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। ध्यान से देखना, ये जो ऊर्जा निकल रही है ये ना तो ऊष्मा के रूप में निकल रही है ना तो प्रकाश के रूप में निकल रही है। आप सोचो, यदि ये ऊष्मा के रूप में ऊर्जा निकलती तो हमारी बॉडी से ऐसी ऊष्मा बाहर निकलती, प्रकाश के रूप में निकलती तो हम सब ऐसे जगमगाते जुगनू जैसे। बात समझ में आ रही है? तो ये जो ऊर्जा यहां पर निकल रही है ये किस रूप में बाहर निकलती है, एटीपी के रूप में निकलती है। अब ये एटीपी क्या होता है और कैसे अपन एटीपी को उपयोग करते हैं हमारी शारीरिक गतिविधियों को चलाने के लिए, उस कहानी के तरफ जाते हैं। बात समझ में आ रही है? तो ऊर्जा किस रूप में निकलेगी, इतनी जरूर निकलेगी, पर किस रूप में निकलेगी, एटीपी। क्या है, समझते हैं।
बात समझ में आई? तो क्या है, <clears throat> देखो एटीपी, सबसे पहले तो आप बोलोगे सर इसका फुल फॉर्म बताओ, अपने को कोड वर्ड में कछु समझ में नहीं आ रहा है। बिल्कुल अपन इसका क्या करेंगे, फुल फॉर्म देखेंगे, फिर उसके बाद अपन आगे बढ़ेंगे। देखो एटीपी होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। अब फॉस्फेट से आपको समझ में आ रहा होगा सर ट्राई है तो तीन होगा, फॉस्फेट है तो अच्छा कुछ तो फॉस्फोरस वाला होगा। बिल्कुल सही सुना आपने, ये एक प्रकार का जैव अणु है। इसकी संरचना वंरचना पे अपने को नहीं जाना है, बस आप ये मान लो जैसे कार्बोहाइड्रेट जैव अणु है, प्रोटीन आपका जैव अणु है, जैव अणु है, जैसे विटामिन होता है, जैसे फैट यानी कि वसा होती है, कुछ इसी तरीके से ऊर्जा जिस भाग में संचारित रहती है, ऊर्जा जिस भाग में संरक्षित रहती है, उसको अपन क्या बोलते हैं, एटीपी। और वो क्या होता है बच्चों, तो वो होता है बेटा एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। क्या होता है? तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट होता है। मतलब अब शरीर के अंदर जो भी ऊर्जा का आदान प्रदान होगा उसमें सबसे बड़ा रोल किसका होगा बाबूजी, तो वो होगा आपके एटीपी का, यानी कि आपकी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट का। बात समझ में आ गई? इसको अपन कहते हैं कोशिका की ऊर्जा मुद्रा। एक बात बताओ, अपने को बहुत सारी चीजें खरीदने वरीदने के लिए, सामान वामान लाने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है, मुद्रा की, यानी कि करेंसी की। बात समझ में आ रही है? तो इसी तरीके से जो एटीपी है वो किसकी ऊर्जा मुद्रा है, वो जो कोशिकाएं होती हैं हम सबके जीवित प्राणियों के अंदर, उन कोशिकाओं में जो भी ऊर्जा का आदान प्रदान होगा, उन कोशिकाओं में जो भी ऊर्जा का आदान प्रदान होगा वो किसके कारण होगा, आपके एटीपी के कारण होगा। बात समझ में आ रही है? तो आपने ग्लूकोज को जलाया था, बोलो यस सर, बोलो यस सर, हमने ग्लूकोज को जलाया था। किसके साथ जलाया था? तो भैया अपन ने ग्लूकोज को जलाया था ऑक्सीजन के साथ में। ग्लूकोज को जलाया था अपन ने किसके साथ में, ऑक्सीजन के साथ में। ग्लूकोज को जलाया था अपन ने किसके साथ में, ऑक्सीजन के साथ में। जब हमने ग्लूकोज को ऑक्सीजन के साथ में जलाया तो हमें क्या मिला, तो हमें क्या मिला, ध्यान से देखिएगा, सिक्स सी ओ टू मिला, इसको तो अपन ने बाहर भेज दिया। सिक्स सी ओ टू मिला, इसको अपन ने बाहर भेज दिया। ग्लूकोज के एक मोल को जलाने की बात हो रही है, बात समझ में आई। और ग्लूकोज कैसे मिला था, पाचन से मिला था। पाचन कैसे हुआ था इसके पहली वाली क्लासेस में पूरा समझाया जा चुका है, बात समझ में आई। और क्या मिला था भैया, छह एच टू ओ मिला था, जल के अणु मिले थे। और लगभग, मैं एग्जैक्ट नहीं बता रहा, एग्जैक्ट अभी मुझे याद नहीं आ रहा है, पर लगभग 2800 किलो जूल प्रति मोल ऊर्जा निकल रही थी। और इतनी ऊर्जा हम अपने शरीर में ऊष्मा या फिर विद्युत या फिर आपकी जो प्रकाश है उसके रूप में स्टोर नहीं कर सकते हैं। बात समझ में आई? तो हुआ क्या, ये जो ऊर्जा निकली ये बन गई क्या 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 क्या, तो वही जिसके बारे में अभी हम पढ़ रहे हैं, ये बन गई एटीपी।
और क्या है एटीपी? एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एक प्रकार का जैव अणु। तो ऊर्जा रिएक्शन यही हुई, रिएक्शन जो है वो तो यही हुई, पर ऊर्जा जो है वो किसी ऊष्मा के रूप में नहीं निकली जैसा पेट्रोल जलाते समय निकलती है, किसी प्रकाश के रूप में नहीं निकली जैसे कि आप लोग कैंडल जलाते हो, मोमबत्ती जलाते हो तो निकलती है। यहां पर जो ऊष्मा निकली, ऊर्जा निकली, वो किसके रूप में संचारित हो गई, संरक्षित हो गई, वो है आपका एटीपी। तो आगे की जब आपको जरूरत पड़ेगी, बात समझ में आई, अब शरीर में अब शरीर में जब कभी भी आपको ऊर्जा की जरूरत पड़ेगी तो आप सबसे पहले संपर्क किससे करोगे? जब भी शरीर में किसी कोशिका को ऊर्जा की जरूरत पड़ेगी तो अब वो संपर्क किससे करेगी? एटीपी से। बात समझ में आ रही? तो जितना एटीपी, जितना ज्यादा एटीपी उतना ज्यादा आप लोग ऊर्जावान महसूस करेंगे। बात समझ में आ गई? तो हमारे शरीर में जब यह अभिक्रिया होती है तो किस रूप में ऊर्जा आपकी जो है स्टोर होती है, वो क्या है आपका एटीपी। बात समझ में आई क्या? बोलो यस सर। ठीक, यहां तक की कहानी क्लियर है, सिंपल है, बढ़ते हैं आगे, बड़े ध्यान से इस कहानी को सुनिएगा। चलो अब क्या है, देखो यार मेरे को खुद ना एटीपी, अब बॉडी के अंदर पता है एटीपी टूट रही होगी, वो जो ग्लूकोज वगैरह अपन सबने खाना खाया था, बात समझ में आई, और ग्लूकोज से ऑक्सीजन जलकर जो एटीपी स्टोर हुई थी ना इधर पेट के अंदर, शरीर के अंदर, हर एक कोशिका के अंदर, अब वो टूटना चालू हो गई। पूछो क्यों? क्योंकि भैया अब लग रही है भूख। बात समझ में आई? तो एटीपी टूटकर क्या बनाती है, बड़े ध्यान से सुन, सुनते हैं, देखिएगा ध्यान से। तो अब क्या हुआ, ग्लूकोज को ऑक्सीजन के साथ आपने जलाया, आपको क्या मिला? आपको मिली ऊर्जा, किसके रूप में? एटीपी के रूप में। बात समझ में आ रही है? और एटीपी क्या है? तो भैया एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट है। जितनी एटीपी होगी उतनी आपके पास ऊर्जा मुद्रा होगी, क्योंकि एटीपी को अपन क्या कहते हैं? कोशिका की ऊर्जा मुद्रा। बात समझ में आई? कोई यदि परिभाषा पूछे तो मत घबराओ, क्या होगी परिभाषा? कोशिका में ऊर्जा का वाहक एवं संग्राहक एक कार्बनिक यौगिक। तो ये एक प्रकार का जैव अणु है जिसकी संरचना और वो सब अभी अपन नहीं देखेंगे, पर ये एक प्रकार का कार्बनिक यौगिक है जिसका काम होता है ऊर्जादायक एवं ऊष्माशोषी क्रियाओं के मध्य एक सेतु का काम करना। हमारे शरीर में बहुत सारी अभिक्रियाएं हो रही होती हैं, कुछ में ऊर्जा निकलती है, कुछ में ऊर्जा चाहिए होती है, कुछ में ऊर्जा निकलती है और कुछ में ऊर्जा चाहिए होती है। तो वहां पर जो सेतु का काम करता है वो क्या है आपका एटीपी। अब आपने कहा सर एटीपी के रूप में ऊर्जा जो है वो संचय तो हो गई, अब ये बताइए मुझे दौड़ लगाना है। अब आप बोलोगे सर ऊर्जा स्टोर अपन ने कर लिया, बहुत अच्छी बात है, अब जो है दौड़ लगाना है, अब कैसे अपन ऊर्जा लेंगे, तो उस कहानी को भी अपन समझते हैं। पहले इन दोनों को आप बढ़िया से अपनी कॉपी में क्या करो, नोट करो, इस अपन जो सस्पेंस है उसको फिर रिवील करते हैं। बात समझ में आई, इसको नोट करो। चलिए, तो इस तरीके से आपने इसको नोट कर लिया होगा। अब सवाल पैदा होता है कि सर चलो एनर्जी तो अपन ने स्टोर कर ली, किस रूप में भैया, एटीपी के रूप में। अब जब जब अपने को जरूरत होगी, राइट, तो क्या करेंगे, तो उस समय पर क्या होता है, ये जो आपका एटीपी है ये परिवर्तित हो जाता है किसमें, एडीपी में। किसमें परिवर्तित हो जाता है, एडीपी में। और ये क्या होता है, तो ये जो है उसका छोटा भाई है। देखो टी था तो ट्राई है, दो यदि है तो डाई हो जाएगा, right. So this will turn into what, adenosine. ये किसमें परिवर्तित हो जाएगा, ये परिवर्तित हो जाएगा आपका एडिनोसिन डाइफॉस्फेट में। ये परिवर्तित हो जाएगा आपका एडिनोसिन डाइफॉस्फेट में। और ये क्या है, तो ये एक प्रकार का कार्बनिक अणु है जो कि जीवित या जीव जंतुओं के सभी तंत्र को चलाने के लिए जरूरी है। और इसका निर्माण किससे होता है, तो बाबूजी इसका निर्माण किससे होता है, ये होता है आपका एटीपी से। बात समझ में आ गई। अब किस प्रकार की अभिक्रियाएं होती हैं उसको अपन थोड़ा सा समझ लेते हैं। मस्त वाली ये कहानी है, राइट। कैसे समझेंगे, तो बिल्कुल समझेंगे। ये देखो, ये देखो, तो ऊर्जादायक क्रियाएं जो हैं वो किस प्रकार से होती हैं, बड़े ध्यान से इसको सुनिएगा आप, ठीक है। मस्त वाली कहानी है, सब कुछ पहले से पता भी है, और यदि नहीं पता होगा तो क्लियर हो जाएगा, परेशान होने वाली कोई भी बात नहीं है। देखो, सबसे पहले जो है ग्लूकोज का ग्लाइकोलाइसिस पाइरुवेट बनता है, फिर क्रैब चक्र होता है, तो वो सब अपने को नहीं पढ़ना है, वो कक्षा दस, ग्यारहवीं और बारहवीं की जो आपकी Biology है उसका भाग है, दसवीं में ये सब नहीं है, ठीक है। अब जो ग्लूकोज है वो परिवर्तित किस में हो जाता है, तो भैया CO2 में हो जाता है, जिसको अपन बाहर भेज देते हैं, जल निकलता है वो शरीर में ही रहता है, और निकलती है बहुत सारी ऊर्जा। क्या निकलती है, तो बहुत सारी ऊर्जा निकलती है। अब यदि हम ग्लूकोज के एक मोल को जलाते हैं, ध्यान से देखिएगा, अब यदि हम ग्लूकोज के एक मोल को जलाते हैं, अब यदि हम ग्लूकोज के एक मोल को जलाते हैं, जलाने का मतलब रासायनिक अभिक्रिया कराते हैं। हम इसको जलाना क्यों कह रहे हैं, क्योंकि एक प्रकार की दहन वाली अभिक्रिया है जिसमें जो ऊर्जा निकलती है वो ऊष्मा के रूप में नहीं निकलती है, वो एटीपी के रूप में हमारे शरीर के अंदर क्या हो जाती है भैया, स्टोर हो जाती है। तो जब एक मोल ग्लूकोज ये अभिक्रिया करता है तो जैसा कि मैंने आपको बताया था लगभग 2800 किलो जूल प्रति मोल के आसपास जो है ऊर्जा बाहर निकलती है। और ये जो ऊर्जा बाहर निकलती है ये किसके रूप में संरक्षित हो जाती है, एटीपी। तो यदि आपसे कोई बोले कि कितने एटीपी, तो आप बोलेंगे भैया 38 एटीपी के आसपास जो है वो ऊर्जा बाहर निकलती है। और एटीपी क्या है, तो एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। बात समझ में आ गई। अब क्या होता है देखो, अब यदि हमें जो है कोई काम करना है या हमें यदि हमारे शरीर के कोशिकाओं को ऊर्जा की जरूरत है, तब उस समय पर क्या होता है, जो एटीपी है अब उसको जल चाहिए होता है। तो एटीपी जिसका कुछ रासायनिक सूत्र है उसकी अपन बात नहीं करेंगे, बहुत डीप हो जाएगा। एटीपी को चाहिए होता है जल, और वो क्या करता है, अब देखो एटीपी में तीन फॉस्फेट हैं, तो उसमें से ना एक फॉस्फेट बाहर निकल जाता है और ये परिवर्तित हो जाता है एडीपी में। साथ में जो है आपका फॉस्फेट पीआई यानी कि फॉस्फेट बाहर निकल गया और सात किलो कैलोरी प्रति मोल ऊर्जा जो है वो बाहर निकल जाती है। अब आपने देखा होगा कि हमारे शरीर को जो ऊर्जा चाहिए होती है वो कैलोरी में चाहिए होती है। जैविक प्रक्रियाओं में जो ऊर्जा होती है उसको अपन कैलोरी में लेते हैं, यांत्रिक प्रक्रियाओं में जो चीजें होती हैं उसको अपन किसमें लेते हैं भैया, जूल में लेते हैं। वही आपकी ऊर्जा का ऐसा ही मात्रक है। बात समझ में आ रही है? तो यहां पर आपको जो ऊर्जा मिलेगी वो किसमें मिलेगी, किलो कैलोरी में मिलेगी। किसमें मिलेगी? तो किलो कैलोरी में मिलेगी। मतलब एटीपी से जब एडीपी बनेगा तो ये एक प्रकार की ऊष्मा देने वाली ऊर्जा होगी, इसलिए अपन इसको बोलते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं। बात समझ में आ रही है? जब अपने को जरूरत नहीं होती है तब कई बार क्या होता है कि जो एडीपी है, ऐसा नहीं है देखो कि एटीपी सिर्फ एडीपी में परिवर्तित होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कभी-कभी क्या होता है, जब अपने को ऊर्जा की जरूरत नहीं होती है तो ये जो एडीपी होता है ये फॉस्फोट, फॉस्फेट और एनर्जी के साथ मिलकर, फॉस्फेट और एनर्जी के साथ मिलकर वापस से एटीपी बना लेता है और साथ में जो है जल क्या होता है, जल जो है वो बाहर निकल जाता है। कुल मिलाकर कहानी यह है कि इस तरफ जो हो रहा था उसका जस्ट ऑपोजिट इस तरफ भी हुआ। मतलब जैसे एटीपी एडीपी में परिवर्तित होता है, कुछ इसी तरीके से एडीपी जो है वो एटीपी में परिवर्तित होता है। पर इस दौरान ये जो आपकी रिएक्शन होगी ये क्या होती है, आपकी ऊष्मा शोषी अभिक्रियाएं होती हैं। बात समझ में आ गई? मस्त वाली ये कहानी है, ध्यान से देखिएगा। देखो एटीपी से एडीपी बनाया तो फास्फोरस बाहर निकला, ऊर्जा बाहर निकली। पर यदि आप एडीपी से एटीपी बनाना चाहते हैं तो आपको ऊर्जा भी देनी पड़ेगी और क्या देना पड़ेगा भैया, फास्फोरस भी देना पड़ेगा, फॉस्फेट भी देना पड़ेगा। क्लियर है कहानी? सिंपल ये कहानी है, इसको अपनी कॉपी में आप बढ़िया तरीके से क्या कर लो, नोट कर लो, ठीक है। तो ये हो गए आपके बेसिक नोट्स। कुल मिलाकर अब आपको कहानी जो है समझ में आ चुकी है, ठीक। और ये कौन सा था, तो ये वायवीय श्वसन के लिए हम लोगों ने जो है पूरी प्रक्रिया देख ली, ठीक है। अब देखते हैं इसके, सर एग्जाम में यदि पूछा जाएगा तो नोट्स कैसे बनाएंगे, तो अपन थोड़े से नोट्स भी बना लेते हैं। बात समझ में आ रही है? चलो यहां पर आ जाओ। क्या ये सारी कहानी क्लियर है? बोलो यस सर, ठीक। अब बढ़ते हैं आगे, ये देखो तो अब यहां पर क्या हुआ है, ध्यान से देखिएगा।
एटीपी के बारे में और जानकारी थोड़ी सी दी है। अधिकांश कोशिकीय प्रक्रमों के लिए एटीपी जो है वो क्या है, ऊर्जा मुद्रा है। बात समझ में आई? जैसे जेब में जितना पैसा होगा उतना आप सामान खरीद सकते हो, उसी तरीके से शरीर में जितना एटीपी होगा उतनी आप ऊर्जा जो है वो बना सकते हो, उतने आप काम कर सकते हो। क्लियर है बात? श्वसन प्रक्रम में मोचित ऊर्जा का उपयोग एडीपी तथा अकार्बनिक फॉस्फेट से एटीपी अणु बनाने में किया जाता है। तो कुल मिलाकर यह बात है कि श्वसन से जो भी अपने को ऊर्जा मिलती है, इससे एडीपी और एटीपी दोनों अणु बनाने में हम उसको उपयोग कर सकते हैं। ध्यान से देखो, एडीपी के साथ में फॉस्फेट मिला और क्या देनी पड़ी, ऊर्जा देनी पड़ी। और क्या देनी पड़ी, तो भैया ऊर्जा देनी पड़ी। इसका मतलब ये एक प्रकार की ऊष्माशोषी अभिक्रिया है जिसको भी अपन ने देखा था। आपको क्या मिलेगा, एक इंटरमीडिएट मिलेगा और फिर आपको मिल जाएगा एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। सिंपल सी कहानी है, बात समझ में आई? चलो, आंतरोष्मी प्रक्रम कोशिका के अंदर तब इसी एटीपी का उपयोग क्रियाओं के परिचालन के लिए किया जाता है। बात समझ में आई? तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है हमारे शरीर में जब भी आप ऊर्जा की बात होगी, जब भी किसी कोशिकाओं को सुचारू रूप से चलाने की बात होगी, जिंदा रखने की बात होगी, तब एंट्री होती है किसकी, ऊर्जा मुद्रा, यानी कि आपका जो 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 एटीपी है उसकी। बात समझ में आ गई? मस्त वाली ये कहानी है। और बढ़ते हैं आगे। तो देखो भाई, <clears throat> इस तरीके से हमने कौन सी कौन सी चीजें देख ली। इस तरीके से जो हमने देखा कि किस तरीके से आपका एटीपी बनता है, कैसे जो है ग्लूकोज एक ईंधन का काम करता है और कैसे जो है वायवीय श्वसन होता है। बात समझ में आ रही है? क्या हमारे सामने कुछ और है? तो बिल्कुल है, उसको भी अपन देख लेते हैं। देखो कुछ और पॉइंट्स को आप लोगों को अपने दिमाग के अंदर क्या करना है, तो भैया फिट करना है। कौन से कौन से पॉइंट्स है एक बार देख लेते हैं, बड़े ध्यान से देखिएगा। जल का उपयोग करने के बाद एटीपी में जब अंतस्थ फॉस्फेट संलग्नता खंडित होती है तो प्रति मोल में इतने किलो जूल, आप याद करो अभी मैंने किलो कैलोरी में लिखा था, देखो सात किलो कैलोरी में हमने यहां पर लिखा था और यहां पर हम बात किसकी कर रहे हैं, किलो जूल की बात कर रहे हैं। तो हमें पता है कि हम किलो कैलोरी को किसमें परिवर्तित कर सकते हैं, हम जूल में परिवर्तित कर सकते हैं। एक कैलोरी बराबर लगभग 4.8 जूल के आसपास होता है। बात समझ में आ गई? तो आप सात का यदि 4.8 से गुणा करेंगे तो आपका आंसर जो है वो लगभग इतना आ जाएगा। बात समझ में? तो एटीपी को जब हमने किससे मिलाया, जल के साथ मिलाया, तो इस अमाउंट के आसपास इस मात्रा में जो ऊर्जा है स्टूडेंट्स वो क्या हो रही है भैया, वो बाहर निकल रही है।
बात समझ में आ गई? नोट कर लो, बड़े अच्छे अच्छे मस्त मस्त वाले बात है। देखो लिखा हुआ है ना, जैसे एक बैटरी कैसे अलग अलग प्रकार के उपयोग के लिए ऊर्जा प्रदान करती है, कुछ इसी तरीके से जो एटीपी है और जो जैविक प्रक्रम है वो अलग अलग कामों के लिए हमें ऊर्जा प्रकार प्रदान करती है। आप सोचो, हमें यांत्रिक काम करने के लिए, सामान को यहां से वहां ले जाने के लिए, दौड़ने के लिए, तैरने के लिए, भोजन करने के लिए ऊर्जा की जरूरत है। जैसे हमें पूरे शरीर में ऊर्जा की जरूरत है, कुछ इसी तरीके से हमारे शरीर के अंदर जितने अंग हैं, अंग तंत्र हैं, या फिर जितने उत्तक हैं, कोशिकाएं हैं, उन सबको भी ऊर्जा की जरूरत है। और वो ऊर्जा की जरूरत कौन पूरा करता है बाबूजी? आपका एटीपी। बात समझ में आ गई? जैसे एक ही समय पर आपके फोन के अंदर अलग अलग काम होते हैं तो अलग अलग प्रकार की ऊर्जा चाहिए होती है। कुछ वैसे ही किसी एक समय पर भी, वो समय जिसमें आप ये Video देख रहे हो, वो समय जिसमें ये Video मैं आपको पढ़ा रहा हूं, हमें रिक्वायर्ड होती है किसकी? एटीपी और उससे निकलने वाली ऊर्जा की। बात समझ में आ रही है? मस्त वाली ये कहानी है। बढ़ते हैं आगे। देखो, यह यांत्रिक ऊर्जा, प्रकाश ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा और इसी प्रकार अन्य के लिए उपयोग में लाई जाती है। इसी तरीके से कोशिका में एटीपी, किसकी बात हो रही है? बोले बैटरी की बात हो रही है, उससे आप प्रकाश ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा और अलग-अलग प्रकार की ऊर्जाएं बना सकते हो। कुछ इसी तरीके से कोशिका में एटी का, एपीटी का उपयोग किया जाता है, एपीटी नहीं एटीपी का उपयोग किया जाता है पेशियों के सिकुड़ने, प्रोटीन का संश्लेषण, राइट, तंत्रिका आवेग का संचरण और जितने भी प्रकार की हमारी जैविक प्रक्रियाएं होती हैं उन सब में जो ऊर्जा का स्रोत है वो क्या है? आपका एटीपी। बात समझ में आ गई? मस्त वाली ये कहानी है, बड़े ध्यान से सुनिएगा। तो एक अपन कोट के साथ, एक मस्त वाली बात के साथ आज की जो क्लास है उसको अपन खत्म करेंगे कि भैया एटीपी बोले तो ए टी पी बोले तो, एटीपी बोले तो ऊर्जा, एटीपी बोले तो क्या? ऊर्जा। अब इसका वैसे तो इसका हमारी किताब वाला फुल फॉर्म है, राइट, पर यदि मुझे इसका फुल फॉर्म बनाना है तो मैं क्या बोलूंगा? Any time power. क्या बनाया नया फुल फॉर्म हम लोगों ने इसके लिए, ध्यान से देखिएगा, any time power. Any time, जब भी आपको पावर की जरूरत है आपको संपर्क करना पड़ेगा किससे, किससे बताओ जल्दी से, तो भैया एटीपी से।
बात समझ में आ गई? मस्त वाली ये कहानी थी, बड़े ध्यान से आपने इसको सुना होगा। यदि आपको कोई डाउट होगा प्लीज उसे कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। बात समझ में आ रही है? एक बार जल्दी जल्दी देख लेते हैं कि जो आज की क्लास है इस पे हमने क्या क्या पढ़ा है। पहले लिखो एनी टाइम पावर, ये हमारा वाला, आपका और मेरा वाला जो है वो क्या है भैया, फुल फॉर्म है। वैसे एक्चुअली में क्या होता है, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जो कि अपन पढ़ चुके हैं। बात समझ में आ गई? चलो नोट करो, <clears throat> कर लिया पक्का जी, ठीक। बढ़ते हैं आगे, रुको ना एक मिनट, यहां पर आते हैं। क्या ये कहानी क्लियर है? बोलिए यस सर। और यदि नहीं होगी तो संपर्क करेंगे कहां पर, कमेंट बॉक्स में, राइट। क्या ये कहानी क्लियर है? बोलिए यस सर। क्या आपको एटीपी और एडीपी दोनों समझ में आ गए? बोलिए यस सर। नहीं है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है जी। चलिए भाई, और क्या देखा था हम लोगों ने? हम लोगों ने देखा था कि कहानी अब तक क्या थी और किस प्रकार से जो वायवीय श्वसन होता है उसमें ग्लूकोज के जलने पर किसका निर्माण होता है, एटीपी का। बात समझ में आ गई? मस्त वाली ये कहानी थी, इसको बड़े ध्यान से अपनी कॉपी में नोट कर लीजिएगा, ठीक है। चलो तो अब अगली जो क्लास होने वाली है, अगली जो क्लास होने वाली है उसमें हम ये देखेंगे कि भैया मनुष्य के अंदर श्वसन किस प्रकार से होता है, मनुष्य के अंदर श्वसन जो है वो किस प्रकार से होता है। बड़ी इंपॉर्टेंट क्लास होगी, बिल्कुल मिस मत करिएगा। और वो क्लास आपको कहां पर मिलेगी वो मैं आप लोगों को अभी के अभी बता रहा हूं। एक तो यूट्यूब में आप प्लेलिस्ट सर्च किया करो, बात समझ में आ रही है, हमारे कम्युनिटी पोस्ट देखा करो, वहां पर सारी जो कहानी है वो लिखी होती है। और दूसरा, यदि आप यूट्यूब से नहीं देखना चाहते हो, नॉट टू वरी, मत होइए परेशान, छोटा सा आपको क्लिक करना है और जाना है गूगल पे। जैसे आप पहुंचेंगे गूगल पे आपको सर्च करना है Magnet Brains. जैसे आप Magnet Brains सर्च करोगे आपके सामने इस प्रकार से एक पेज आ जाएगा जो कि है अनंत ज्ञान का पिटारा, वो भी क्वालिटी कंटेंट के साथ में, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। अब मान लो, अब देख लो भैया आप कौन सी क्लास में हो, आपको किस चीज के लिए तैयारी करनी है। यहां पर जो है इस जगह पर सब कुछ अवेलेबल है, मतलब इंग्लिश मीडियम के लिए नर्सरी से लेकर बारहवीं तक। उसके बाद है सीयूईटी, जिसके बिना आपको बहुत अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन नहीं मिलेगा। बात समझ में आई। फिर है भैया कक्षा सातवीं से लेकर बारहवीं तक हिंदी मीडियम। और क्या है, यूपी बोर्ड है, और क्या है bihar board है, और क्या है राजस्थान बोर्ड है, एमपी बोर्ड है, सारे State boards इसमें कवर है, राइट। बात समझ में आ गई। और कौन सी चीज है, जेडबलई है, और क्या है आपका नीट है, कॉम्पिटिटिव सेक्शन है, बहुत सारी चीजें हैं। आप लोगों को सिर्फ एक छोटा सा कष्ट करना है, एक क्लिक करना है, दैट्स ऑल। अब मान लेते हैं कि आप कक्षा दसवीं के विद्यार्थी हैं। पहले तो मान लेते हैं कि आप हिंदी माध्यम विद्यार्थी हैं, तो आपने यहां क्लिक किया। फिर आप जिस क्लास में आप वहां क्लिक कर दीजिए। अब यदि आप कक्षा दसवीं विद्यार्थी हैं तो आपने यहां पर क्लिक कर दिया।
आपने कहा सर आज हम class 10th की बात करेंगे, चलो आपने क्लिक किया तो यहां पर आपके सामने सारे विषय आ जाएंगे। मतलब फिजिक्स आ जाएगा, केमिस्ट्री आ जाएगा, मैथ्स आ जाएगा, इंग्लिश आ जाएगा, हिंदी आ जाएगा, Biology आ जाएगा, सब कुछ आ जाएगा, सामाजिक विज्ञान आ जाएगा, नीचे और भी मेन्यू में दिया हुआ है। अब आप जो भी विषय पढ़ना चाहते हैं आप वहां पर क्लिक कर दीजिए, इतना तो कर ही लोगे, राइट। आप केमिस्ट्री पढ़ना चाहते हो, क्लिक किया, इस तरीके से जो एक मेन्यू है वो आपके सामने आ जाएगा। और यहां पर ध्यान से देखिएगा, अब देखो आपके अध्याय के नाम लिखे हैं, यहां पर आपका सिलेबस है, सारे अध्यायों के नाम लिखे हुए हैं। देखो जैसे पहले अध्याय में आठ लेक्चर हैं, दूसरे वाले में नौ है, तीसरे वाले में ग्यारह है, राइट। तो आपको करना क्या है, सिर्फ क्लिक करना है। मानकर चलते हैं कि यहां पर देखो सब कुछ है और सभी अध्यायों के लिए कौन सी कौन सी चीजें कवर की गई है उसको बड़े ध्यान से सुनिएगा। इतना सारा पिटारे में अंदर है कि आपने यदि सारे क्वेश्चंस लगा लिए तो एग्जाम में इनके बाहर से क्वेश्चंस के आने की जो प्रायिकता है, प्रोबेबिलिटी है, वो न के बराबर है। कैसे? सारे टॉपिक वाइज जो भी अपन कर रहे हैं, फिर होगा पूरे चैप्टर का एक वन शॉट रिवीजन, फिर बात करेंगे अपन एनसीईआरटी के अंदर बाहर सारे क्वेश्चंस की, फिर हम किसकी बात करेंगे भैया, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, हम बात करेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, हम बात करेंगे वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस की, हम बात करेंगे केस स्टडी क्वेश्चंस की, हम बात करेंगे एमसीक्यू क्वेश्चंस की, और हम बात करेंगे एनसीईआरटी एग्जाम्पलर क्वेश्चंस की। इतना सब करने के बाद आपको अपने आप में फील होगा कि अब हमारे पास इतना नॉलेज तो है कि हम जो है परीक्षाओं में गर्दा उड़ा देंगे। बात समझ में आ रही है? मस्त वाली ये कहानी, ये सब कुछ आपको मिलेगा इन सभी अध्यायों के अंदर, ठीक है। अब मान लेते हैं आपने कहा सर आज से अपन पढ़ाई स्टार्ट कर रहे हैं, सबसे पहले सिलेबस देख लेते हैं वो क्या होगा, तो आप यहां पर क्लिक कर दो। आपने किया क्लिक, ये लो मैंने क्लिक किया, ऐसा आपका Video जो है पाठ्यक्रम वाला वो शुरू हो जाएगा। ऐसा जो है Video पाठ्यक्रम वाला वो शुरू हो जाएगा। वहां पर यदि कोई डाउट है तो कमेंट कर दीजिएगा, नहीं है तो आगे बढ़ जाइएगा। बात समझ में आ रही है? क्योंकि जिस प्लेटफॉर्म पर आप इस Video को देख रहे हो उसका नाम क्या है भैया, तो वो है आपका Magnet Brains hindi, जहां पर आपके पास कक्षा छठवीं, सातवीं से लेकर बारहवीं तक सभी विषय, सभी टॉपिक, सभी अध्याय, सारी जो चीजें हैं वो बिल्कुल आपके सामने अवेलेबल हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। बात समझ में आ रही है, है ना मजेदार बात? स्टूडेंट्स, अगली जो क्लास होगी उसमें हम बात करेंगे कि मनुष्य में, मानव में किस प्रकार से जो है श्वसन होता है, कैसे जो फेफड़े हैं वो वायु में से ऑक्सीजन निकाल लेते हैं, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लेते हैं, कैसे कार्बन मोनोऑक्साइड जब हमारे किसके अंदर, फेफड़े के अंदर जाती है तो वो हमारे लिए कैसे हानिकारक होती है। इन सारे सवालों के जवाब दिए जाएंगे अगली क्लास में। बात समझ में आ रही है? तब तक के लिए करना क्या है, जैसा कि अपन हमेशा करते हैं, वीडियोस देखना है, कमेंट करना है, डाउट्स पूछने हैं, और Magnet Brains hindi को लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आप बढ़िया तरीके से क्वेश्चंस करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए और हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए। बात समझ में आ रही है? Thank you so much. जय हिंद।